तो हमें Photoshop के कुछ options को own करना पड़ता है तो कैसे ओन करते हैं सबसे पहले हम Photoshop open करेंगे हमारा ओपन करने के बाद आप यहां पर उपर second option देख सकते हो edit, edit को क्लिक करके आप बिल्कुल नीचे preference में जाएंगे और सबसे उपर यहां पर journal में चले जाना है यहां पर आप देख सकते हैं सभी option आ चुके हैं हमारे तो अभी हमें interface पर जाना है और यहां से जो हमारी dark theme है इससे हम यहां पर light सेलेक्ट कर लेना है और यह light कर देना है उसके बाद हम जाएंगे performance में यहां पर हमारी RAM यूज दिखा रहा है तो आप देख सकते हैं हमारी RAM कितनी user रखी है तो हम इसको RAM को बढ़ाएंगे तभी तो हमारी performance आएगी तो इसको हम यहां पर 80 कर देते हैं यह 80, 80 से अबाओ 85 तक कर सकते हैं हम इसको full नहीं करना है यहां पर सेकेंड ओप्शन हमारा है यहां पर हमें यूज ग्राफिक प्रोसेस पर टिक कर देना है इतना करने के बाद हमें पर जाना है यहां पर image processing में यहां पर हमें इन दोनों उप्शन को faster पर कर देना है उसके बाद हमें जाना है technology में यहां पर जो second option है हमारा content aware field को इसको हमें आपर enable कर देना है तो यह कुछ हमारी settings थी इससे हमारा जो photoshop है उसके speed में बहुत improvement आएगा so I hope आपको वीडियो पसंद आई हूँ